So hello everyone, this is Anshu. कैसे हो आप सभी? आई थिंक ठीक ठाक ही हो गए। अनदर पार्ट होने वाला है, पार्ट नंबर फोर है Coastguard Navik DB and GD exam के लिए डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। Airforce Y group aspirant अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप वीडियो वॉच कर सकते हो। प्रीवियस टाइम के क्वेश्चन प्लस करेंट के क्वेश्चन सेट करके एक ट्वेंटी क्वेश्चन का सेट करा रहा हूँ, जिसमें आपका जैसे जीडी पे मतलब डीबी के एग्जाम पे फिफ्टीन नंबर के क्वेश्चन आएगा, English का एंड फाइव क्वेश्चन जीके का, तो उसी के बेसिस पे यहाँ पे क्वेश्चन कराना है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका एक्वायर। एक्वायर वर्ड आपने सुना होगा, एक्वायर का आपको सेम मीनिंग बताना है। अब देखो अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, आई से स्टार्ट होता है और सेम मीनिंग बताना है। सॉरी सेम मीनिंग नहीं बताना, यहाँ पे अपोजिट लिखा हुआ है तो अपोजिट वर्ड बताना है, कोई दिक्कत का सीन नहीं है। एक्वायर मतलब होता है किसी चीज़ को गेट करना, क्या करना, गेट करना। गेट होता है, अचीव होता है, अटेन होता है, ऑब्सक्योर होता है, ठीक है, ऑब्टेन होता है, ठीक है, तो एक रिजार्ड करके वर्ड भी होता है। तो ये सब इसका सेम मीनिंग होता है, बट हमें इसका अपोजिट बताना है। तो अपोजिट क्या हो जाएगा? अपोजिट के लिए मैं बता दूं लूज़। अब यहाँ पे लूज़ राइट है, लूज़ मतलब क्या होता है, खोना या हारना। लेकिन मैं एक बात बता देता हूँ, loose L double O S E वाला भी होता है, वो ढीला होता है, ठीक है। इसका अपोजिट टाइट होता है। एक इंपॉर्टेंट बात, बाई खरीदना, ऑब्टेन मीन्स प्राप्त करना, ब्रिंग मीन्स लाना। आगे बढ़ते हैं, Synonym of change, change means बदलना होता है। फिक्स मतलब किसी चीज़ को फिक्स कर देना मीन्स परफेक्ट, इसका साइनोनिम बताना, ठीक है। मेंटेन मतलब बनाए रखना, सस्टेन मतलब बनाए रखना, और उसका जो शिफ्ट होता है इसका मतलब भी एक चेंज ही होता है। मैं कहता हूँ आपका शिफ्ट बी में है, फिर आपका पेपर बी शिफ्ट में, आपका पेपर सी शिफ्ट में है, तो शिफ्ट मतलब चेंज ही हो रहा है ना। इस शिफ्ट में ना करके इस शिफ्ट में कर दो, मतलब बदल दो। तो क्वेश्चन टू का right answer option number D. Next question number third की ओर बढ़ते हैं। थर्ड है आपका सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन। क्या है? Speech with made without preparation, एक ऐसी स्पीच जिससे मतलब कि तैयारियां ना की गई हो, ये बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो उसे हम एक्सटेम्पोर बोलते हैं, एक्सटेम्पोर बोलते हैं। मैडन बोलते हैं जैसे a young girl, unmarried women, ठीक है, उसे हम मैडन बोलते हैं। ए अनमेरिड गर्ल और यंग वोमेन को हम मैडन बोलते हैं, ठीक है। और एक जैसे डायलॉग वर्ड आपने सुना होगा, डायलॉग किसे बोलते हैं? डायलॉग लाइक दो लोगों के बीच में कन्वर्सेशन, ऐसा कुछ आप उससे बोल सकते हो, डायलॉग होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ईडियम का है। सिंपल सा है बट थोड़ा सा आपको इसका लॉजिकल पता होना चाहिए, लॉजिकली भी आप इसे कर सकते हो। क्लाउड ऑन द हॉरिजन, अगर पढ़ना चाहो पूरा, the only cloud on the horizon is the physics in exam, physics exams in June. Question number four का राइट आंसर मैं बता देता हूँ आपको। लाइक होता है क्या, cloud on the horizon, like cloud मतलब बादल में थोड़ी ऐसी तिरछी रेखाएं देना, मतलब कि भविष्य में खतरा आना, भविष्य में खतरा दिखाई देना, ठीक है। तो आप नन ऑफ द मतलब इनमें से कोई नहीं। The easiest and the attractive of all options and opportunity to get the best of all available options. यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा? Something that threaten to cause problems और अनहैप्पीनेस इन द फ्यूचर, मतलब कि किसी थ्रीटन मतलब होता है धमकाना, ठीक है, थ्रीट करना, और केस प्रॉब्लम और unhappiness in the future, like future में किसी भी प्रकार का अनहैप्पीनेस टाइप में शो होना, वही आपका होता है cloud on the horizon. So question number four का right answer option number A.
सो क्वेश्चन नंबर फोर का right answer option number A यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, सी हैज़ नॉट कमिट, मतलब कि क्वेश्चन टैग से क्वेश्चन है, फेवरेट टॉपिक है ये तो, स्पेशली कोस्ट गार्ड का पेपर पे भी ऐड है ये टॉपिक, एयरफोर्स पे पूछा जाता है, नेवी पे भी पूछा जाता है। She has not commit, simple सा है, इसका कोई रूल नहीं होता, रूल लर्न भी करना नहीं होता, सिंपल सा आपको पता होता है। अगर पहला वाला असर्टिव में है मतलब सिंपल है, ठीक है, तो बाद वाला निगेटिव हो जाता है। अगर पहला वाला निगेटिव है तो सिंपल सा बाद वाला असर्टिव हो जाता है, मतलब कि सिंपल हो जाता है, और वही का वही सेम फॉर्मेट होता है, वही टेंस आपका रहता है। जैसे कि हैज़ नॉट यहाँ पे है आपका प्रेजेंट परफेक्ट, तो सिंपल आपको प्रेजेंट परफेक्ट में जाके पीछे हैज़ सी सी है मतलब कर देना है, ठीक है। तो सी के अकॉर्डिंग हैज़ सी आपका आ जाएगा, तो हैज़ नॉट के according has she. Option number five का right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई यहाँ पे देखो बस वर्ब को चेंज कर देना, हैज़ नॉट यहाँ पे लिखा होता है, ठीक है, तो आपका सब्जेक्ट बाद में चला जाता है और वर्ब जो है अगर निगेटिव है इधर तो उधर पॉजिटिव में हो जाएगा, अगर इधर पॉजिटिव है तो उधर निगेटिव में हो जाएगा, बस इतना ही होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं यहाँ पे। Question number six, question number six काफ़ी इजी क्वेश्चन है, बट मैं एक बात बता देता हूँ, प्रीपोजिशन यहाँ पे आपको फिल करना है। और ये कहावत भी सुना होगा, let's be straight with each other, मतलब एक दूसरे के साथ में फ्रैंक रहो, ओपन रहो, ठीक है, एक दूसरे के साथ में एक मतलब इसका विथ का मीनिंग ही होता है के साथ में, ठीक है। So let's be straight with each other, यहाँ पे कोई डाउट का सवाल ही नहीं था। अगेंस्ट कि आप एक दूसरे के विरोध में रहोगे, एट आपका लगने वाला नहीं है, फॉर कभी कोई मतलब लॉजिक ही नहीं बनता, तो डेफिनेटली आप वैसे भी एलिमिनेट भी करके यहाँ पे ऑप्शन सी को ला सकते थे, बट ये एक मतलब बोलते हैं ना English स्पीकिंग पे ये वाला आपने बहुत सुना होगा, let's be straight with each other. So question six का right answer option number C. Next question seven, six का सेवन की ओर, boy kicked dot dot ball out of football field. अब एक बात यहाँ पे बताऊँ, एक वर्ड आया फुटबॉल, क्या आया वर्ड आया फुटबॉल। फुटबॉल एक गेम का नाम है, फुटबॉल एक गेम का नाम है, बट मैं एक बात बता दूँ, किसी भी गेम के पहले हम आर्टिकल का यूज करते ही नहीं, तो लास्ट में जो थर्ड आर्टिकल है वहाँ पे आर्टिकल नहीं आएगा। तो कहाँ किस ऑप्शन इसमें लगा है, इसमें लगा है, इसमें लगा है, मतलब ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे मतलब सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। बट देख लेते हैं, अब boy kicked, a boy kicked, एक लड़का ही मारेगा, सिंपल सी बात है, क्योंकि बीस पच्चीस तो फुटबॉल को एक साथ मार नहीं सकते। A boy kicked the ball out of, अब द बॉल, बाल, बाल तो स्पेसिफाई है ना, डेफिनेट चीज़ है ना, तो बिल्कुल सिंपल सी है कि हम द का यूज करेंगे द आर्टिकल का, द आउट ऑफ. अब उसके बाद कोई आर्टिकल नहीं है, अगर बिकॉज ये गेम दिया हुआ जब वहाँ की स्पेसिफाई किसी कंट्री के साथ में जुड़ा हुआ हो तब हम आर्टिकल का यूज करते हैं, बट हम ऐसे आर्टिकल का यूज नहीं करते। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का right answer option number C. Next question number eight की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट क्या है आपका, to be healthy remove junk food in, to be healthy remove junk food in. अब मतलब हेल्दी रहना है तो जंक फूड को थोड़ा सा रिमूव करो in house, in the house, because house पे आपको रिमूव करना है, स्पेसिफाई बता रहा है, डेफिनेट चीज़ को यहाँ पे टारगेट कर रहा है, इंडिकेट कर रहा है। तो इन द हाउस मतलब पहले तो द आर्टिकल लगेगा, ठीक है, तो इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, या तो बी होगा या तो सी होगा। आगे बढ़ते हैं, and concentrate on healthy meals, और कंसंट्रेट करो मतलब कंसंट्रेट लाइक एकाग्रचित हो ऑन हेल्दी मील्स।
लाइक हेल्दी मतलब स्वस्थ टाइप का होता है और मील मतलब भोजन टाइप का। For entire family, for an entire का कहीं सवाल ही नहीं होता, फॉर द एंटायर फैमिली मतलब पूरे पूरे परिवार के लिए, बिकॉज वो एक डेफिनेट चीज़ शो कर रहा है। सो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा, दोनों पे दादा आर्टिकल का हम यूज करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट का right answer option number C. Next question number eight के बाद क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है कि आपको यहाँ पे गलत दिया हुआ टेंस सही बताना है। He still, he still has not forgive me, ठीक है। अब देखो हैज और हैव आपका प्रेजेंट परफेक्ट होता है, वर्ब जो मेन वर्ब होता है उसका थर्ड फॉर्म लगता है। फॉरगिव होता नहीं, फॉरगिव होता है। फॉरगिव तो आपका सेकंड फॉर्म होता है, तो हैज़ नॉट के साथ में आपका सिंपल सा है भाई साहब कि आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा, तो फॉर गिवन होता है। फॉरगिव वाला हटा दो, फॉरगिव वाला हटा दो, या तो सी हो सकता है या तो डी हो सकता है। अभी आगे देख लेते हैं, ही स्टिल हैज नॉट और हैव नॉट. भाई ही के साथ ये तो सिंगुलर है ना, तो हैज नॉट लगेगा कि हैव नॉट लगेगा। सिंपल सा आप बोलोगे कि भाई ऑप्शन नंबर सी लगेगा, क्योंकि यहाँ पे ही के साथ में हैज नॉट ही लगता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का right answer option number C. Next question की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है जो आपका, क्वेश्चन नंबर टेन क्या है कि आपको जो ग्रामेटिकली फिर से एरर है इसे फाइंड आउट करना है। कोई दिक्कत नहीं है, फाइंड आउट करते हैं। The teacher have been present perfect continuous tense. मैं बता दूं सिंगुलर के साथ में हैज बीन, प्लूरल के साथ में हैव बीन, बस सिंस और फॉर का थोड़ा सा पंगा हो जाता है, ये आपको दिमाग में बिठाए रखना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। The teacher have been, the teacher have been, the teacher has been, the teacher has been. अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन पे है जो आपका टीचर सिंगुलर है, तो भाई साहब हैव बीन वाले तो दोनों के दोनों हटा दो। अब आएंगे हैज बीन लगेगा कि हैज बीन, तो ठीक है। The teachers has been, teachers भाई टीचर्स लगा के अपने हैज बीन लगा दिया, ये तो बना ही नहीं। और उसका यहाँ पे एक एरर और दिखाता हूँ, यहाँ पे इन्होंने फ्रॉम लगा रखा है, जबकि मैंने बताया हैज बीन और हैव बीन के साथ या तो सिंस लगेगा या फिर फॉर लगेगा। तो सिंपल से मैंने एलिमिनेट करके ऑप्शन नंबर सी को सही कर दिया। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बता देता हूँ, फिर बैक आता हूँ। तो देखो अगर आप Coastguard Navik DB and GD की प्रिपरेशन कर रहे हो तो भाई प्रैक्टिस के लिए आप ऑनलाइन प्रैक्टिस करना, क्योंकि पेपर आपका ऑनलाइन होगा और न्यू सिलेबस के बेसिस पे कंटेंट कहीं पे अवेलेबल नहीं है, न्यू पैटर्न पे जो सिलेबस बुक्स भी नहीं अवेलेबल, तो Best Test Series ज़रूर आपको मिल जाएंगी। वही कंटेंट मतलब पढ़ाई तो आपको वही करना होता है, अर्थमेटिक मैथ वही क्वेश्चन वही English, बट आपको टेस्ट तो परफेक्ट लगाने होंगे, तो डेफिनेटली आपको परीक्षा पे मिल जाएंगे। आप चेकआउट कर सकते हो, कोई डाउट आए तो मुझसे कॉमेंट में आस्क कर सकते हो, ठीक है। बाई करते समय कूपन कोड का ऑप्शन आएगा तो आप ONLINED50 डाल देना, आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तीन सौ रुपये आई थिंक प्राइस है उसका, और जब आप कूपन कोड ONLINED50 डाल दोगे तो आपको वन हंड्रेड फिफ्टी में मिल जाएगा, ठीक है। और ये केवल Coastguard Navik DB and GD के लिए है। आप चाहो तो airforce X Y, airforce X Y के लिए कर सकते हो, और उसके बाद इन फ्यूचर आप कभी भी दोबारा मतलब करना चाहोगे तो आपको केवल केवल वन हंड्रेड टेन रुपीज़ पे करने पड़ेंगे और सबके सब टेस्ट आपको मिल जाएंगे। रैंकिंग देख सकते हो, निगेटिव मार्किंग होता है, same to same exam pattern में क्वेश्चंस होते हैं।
हर एक एग्जाम के लिए यार अवेलेबल है, आप चेकआउट जरूर करना, ठीक है। कोई ज़्यादा प्राइस भी नहीं है, ऑफलाइन से बेटर है कि आप ऑनलाइन लगाओ। बाकी एज your wish. जय हिंद। अभी टॉपिक पे बैक चलते हैं। सो क्वेश्चन नंबर टेन के बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर बढ़ते हैं, जो आपको करेक्ट बताना है। देखो यहाँ पे आपको ग्रामेटिकली करेक्ट बताना है, एक एरर है क्वेश्चन ग्रामेटिकली, तो आप देख लो भाई वही है, हैज बीन हैव बीन का कुछ पंगा है कि the student has been, the student has been, दो ऑप्शंस देख लिए, ठीक है। थर्ड में, थर्ड और फोर्थ में आपको दिखा देता हूँ, देख लिए ना। अभी अगर नहीं दिखाई दे रहे तो एक साथ में तो आ नहीं सकते, तो ऐसा करो स्क्रीनशॉट निकालो, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो सीधा अंशु सिंह सर्च करो, वहाँ पे भेजो, लिख देना अंशु भाई, हैशटैग लिख के ऐसे लिख देना अंशु, मैं आपको इसका सॉल्यूशन बता दूंगा वहाँ पे अगर नहीं आ रहा है इसका राइट आंसर। सिंपल सा है भाई, आपका कुछ ना कुछ छोटा सा मिस्टेक है, निकालो, ठीक है। तो क्वेश्चन इलेवन का राइट आंसर कमेंट में बताना। उसके बाद आपका आ जाता है question number twelve, change the given sentence into indirect speech. Direct indirect का क्वेश्चन है, she said to the class you will. अब आपको मैं बता दूं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट में जब भी आप बनाते हो सिंपल प्रेजेंट में सीधा पास्ट में कन्वर्ट कर देते हैं, और ये सिंपल मतलब सिंपल सा टेंस है, ठीक है, सिंपल सा डायरेक्ट है। विल किस में कन्वर्ट होगा, वुड में। चलो हटाओ विल बी, या तो ये हो सकता है, ये हो नहीं सकता, ये वुड हो सकता है। चलो आगे देख लेते हैं। एक चीज़ और बताता हूँ, आपका जो नेक्स्ट वीक होता है ये किस में कन्वर्ट होता है, फॉलोइंग वीक में। नेक्स्ट वीक किस में चेंज होता है, फॉलोइंग वीक में। हमने यहाँ पे दो चीज़ों को, दो को तो एलिमिनेट कर दिया था, एक विल बी वाले को, अब या तो बी होगा या तो डी होगा। तो नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक किस में, फॉलोइंग वीक में, इसमें है और इसमें, और ऑप्शन नंबर डी पे है क्या, नहीं साहब, आपको बोलोगे कि नहीं है यहाँ पे सर, नहीं है, तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल बिल्कुल सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा, option number B. Okay, she said to the class that they would have a test the following week. Next question, मैंने यहाँ पे एलिमिनेट करने का बताया क्योंकि रूल्स छोटे छोटे से आई थिंक आप सभी को पता होगा, तो उसका कोई पंगा नहीं है। क्वेश्चन ट्वेल्व का right answer option number B. Next question thirteen की ओर बढ़ते हैं। Do you want your coffee, best transform, मतलब कि ट्रांसफॉर्म वाले सेंटेंस में बनाना है, कोई दिक्कत का सीन नहीं है। चलो यहाँ पे सेम, मतलब इसका आपका सेंस आना चाहिए कि कुछ इस टाइप का है। मैं बता दूं सिंपल प्रेजेंट पे है, सिंपल पास्ट में चला जाएगा। तो देखो मतलब है तो इंटरोगेटिव वाले फॉर्मेट में, तो ही आस्क्ड मी तो बिल्कुल सही है। अभी आस्क में अगर आस्क किया जाता है तो डेफिनेटली हम इफ कंजक्शन का यूज करेंगे। तो वेदर वाले को हटा दो, विच हटा दो और दैट का भी हटा दो। आलू बोलोगे कि बिल्कुल सही है आपका ये। और यहाँ पे एक चीज़ और भी बता देता हूँ, do you want tea और कॉफ़ी, तो यहाँ पे जो वांटेड है ना, वांट, वांट का हमने क्या लगा दिया, वांट का वांटेड, मतलब कि प्रेजेंट से हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, पास्ट में। सो डेफिनेटली क्वेश्चन थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर बढ़-, बढ़ते हैं। The priest will clean the temple after an eclipse. तो क्वेश्चन फोर्टीन का आपका कौन सा है, पैसिव वॉइस करना है, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है, कैसे करोगे तो मैं बताता हूँ। ऑब्जेक्ट क्या है? द टेम्पल. ऑब्जेक्ट क्या है? द टेम्पल, ठीक है। अब अब यहाँ पे पैसिव वॉइस में जब वर्ब मैंने बताया, जब मॉडल वर्ब्स होती हैं तो प्लस बी लगा देते हैं, will be, shall be, can be, could be, ये सब के सब ऐसे हो जाती है ना। तो सिंपल सा द टेम्पल के बाद विल बी आएगा, हटा दो ये, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हटा दो, ये हु वाला जब सिस्टम होता है तभी हम बाई होम लगाते हैं। सो, उस बेसिस पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? उस बेसिस पे या तो the priest, the temple subject था, विल बी द प्रिस्ट हटा दो, बाई होम हटा दो, हटा दो, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सिंपल सा भैया हो गया ऑप्शन नंबर बी एग्जैक्ट और right answer. The temple will be cleaned by the priest after an eclipse. Okay, question 14 का right answer option number B. 15, our car has not been stopped by the police so far. By लगा हुआ है मतलब कि बना हुआ है, इसे एक्टिव बनाना है, पैसिव नहीं, पैसिव से एक्टिव बनाना है, कोई दिक्कत नहीं है। अब वर्ब क्या लगा है? हैज नॉट बीन, मतलब has not, has been, have been. एक स्टेप जब पीछे जाओगे तो आपका वर्ब लगेगा हैज या फिर हैव, ठीक है। सब्जेक्ट देख लेते हैं क्या यहाँ पे था, सब्जेक्ट बन जाएगा द पुलिस। द पुलिस के साथ में हैज लगेगा कि हैव लगेगा, पहले यही बड़ी बात आ जाती है। तो द पुलिस हमेशा आपका प्लूरल होता है, पुलिस वर्ड ही अपने आप में प्लूरल होता है। तो द पुलिस हैव, तो हैज वाला हटा दो, हैव वाला हो सकता है, ये हटा दो, ये हटा दो भैया, बोलोगे ऑप्शन नंबर सही था बी अंशुया, क्योंकि यहाँ पे कोई दिक्कत का सीन नहीं है। The police have not stopped our car so far. Okay, so question number 15 का right answer option number B. जीविका के अध्ययन से संबंधित विज्ञान है। Science, science related with the study of living, living things के बारे में जिसमें हम अध्ययन करते हैं उसे क्या बोला जाता है? उसे हम बायोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बायोलॉजी बोलते हैं। अगला, दक्षिण अफ्रीका में रहने के अवधि में महात्मा गांधी ने निम्न से किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? महात्मा गांधी कब आए थे दक्षिण अफ्रीका से वापस? 1915 में, ठीक है, 9 जनवरी का था वो देश, मतलब दिन, सॉरी, ठीक है। और एक बात और बता देता हूँ, यहाँ पे पूछा किस पत्रिका का प्रकाशन उन्होंने वहाँ पे किया था, तो वो पत्रिका थी आपकी इंडियन ओपिनियन। कौन थी? Indian opinion. लगभग 20 ईयर्स वहाँ पे रहे थे और गोपाल कृष्ण जब वहाँ से आए थे तो गोपाल कृष्ण गोखले उनके गुरु बने थे। संचार उपग्रह वायुमंडल में किस स्तर में स्थापित किए जाते हैं? तो 640 के ऊपर सभी ये स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन जो स्थापित किए जाते हैं वो लगभग 36,000 किलोमीटर पे स्थापित किए जाते हैं। वो कौन सा मंडल होता है पूछ रहा है, तो हम उसे English में थर्मोस्फीयर बोलते हैं, थर्मोस्फीयर उसे English में बोलते हैं, ठीक है, थर्मोस्फीयर। सो क्वेश्चन 18 का right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19 क्या है कि किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया, मतलब कहाँ के लोग दोहरी नागरिकता ले सकते हैं, तो वो अपनी कंट्री है यूएसए, ठीक है। अपनी कंट्री कौन सी है, वहाँ पे अभी राष्ट्रपति बने जॉन बाइडेन, ठीक है, और इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप थे। तो संयुक्त राज्य America, United State of America, किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया, तो संयुक्त राज्य अमेरिका में। क्वेश्चन 20 है कि महात्मा गांधी ने प्रथम आमरण अनशन कब प्रारंभ किया था? कम्युनल अवार्ड के समय। कब किया था? कम्युनल अवार्ड के समय। मैंने ये क्वेश्चन पहले भी ऑलरेडी करा रखा है। बाकी ये सेशन जैसा भी लगा हो कमेंट में बताना, वीडियो पसंद आया तो शेयर करना, नहीं आया तो डिसलाइक मार देना। Jai Hind and all the best and thank you.